हेलो एवरीवन, welcome all, स्वागत है आप सभी का वेदांत क्लासेस के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी? सभी मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। चलिए, हमारी कंप्यूटर की क्लास के अंदर जो हमारा लास्ट वाला सेशन था और एम एस वर्ड हम लोग पढ़ रहे थे और एम एस वर्ड के अंतर्गत जो है हम लोगों ने पेज लेआउट टेप को कंप्लीट कर लिया था हमारे लास्ट वाली क्लास में। आज हम पढ़ेंगे रेफरेंसेस टेप के बारे में, क्या है भाई रेफरेंसेस टेप और किस तरीके के क्वेश्चन जो है एम एस वर्ड से रिलेटेड, इस वाली टेप से रिलेटेड क्वेश्चन जो है एग्जाम पेपर में आते हैं। क्या पेज, क्या मतलब क्वेश्चन में ऐसा क्या वर्ड लिखा होगा जिसको देख के, जिसको पढ़ के हमें समझ में आ जाए कि ये जो क्वेश्चन है रेफरेंस टेप से रिलेटेड क्वेश्चन। तो जब वहाँ पर इस टाइप से क्वेश्चन आए कि अगर एक वर्ड डॉक्यूमेंट में अगर आपको टेबल इंसर्ट करनी हो या आपको डॉक्यूमेंट पेज के कंटेंट को टेबल में कन्वर्ट करना हो, तो इस तरीके के क्वेश्चंस आ जाए तो इसका मतलब हमसे जो है रेफरेंसेस टेप के बारे में पूछा गया है। फुटनोट से संबंधित कोई क्वेश्चन आ जाए कि एक डॉक्यूमेंट पेज में आप फुटनोट इंसर्ट करना चाहते हो, फुटनोट इंसर्ट करने के लिए किस टेप का उपयोग करेंगे, किस कमांड का उपयोग करेंगे, तो भी आप किसके बारे में पूछ सकते हैं भाई, रेफरेंसेस टेप के बारे में पूछ सकते हैं। तो आज का सेशन हमारा रेफरेंसेस टेप के बारे में रहेगा, साथ ही साथ में mailing, review and view tab के बारे में भी रहेगा। मैं कह सकती हूँ कि आज के सेशन में जो है हमारी वर्ड जो है एम एस वर्ड वाला टॉपिक जो है वो पूरा कंप्लीट हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा रेफरेंसेस टेप, रेफरेंसेस टेप वैसे ही सबको पता है कि रेफरेंसेस का मतलब होता है किसी चीज़ से संदर्भित करना, समझ में ये बात। तो जैसे कि अगर रेफरेंसेस टेप की मैं बात करूँ तो एम एस वर्ड की जो रेफरेंस टेप होती है, इस रेफरेंस टेप के अंदर <clears throat> सबसे पहले वाला ब्लॉक आता है टेबल ऑफ कंटेंट्स। क्या ब्लॉक आता है भाई? टेबल ऑफ कंटेंट्स। यानी इस टेबल ऑफ कंटेंट वाले ब्लॉक की हम बात करें तो इसमें हमें एक कमांड मिलती है टेबल ऑफ कंटेंट्स। क्या मिलती है भाई? Table of contents. तो टेबल ऑफ कंटेंट्स की मैं बात करूं तो भाई जैसे कि एक डॉक्यूमेंट पेज, देखो ध्यान से दोनों चीज़ें समझना कि अगर डॉक्यूमेंट पेज की हम बात करें, क्या इस डॉक्यूमेंट पेज हो सकता है कि आप लोगों ने तीन चार पेजेस बनाए हो, कितने पेज बनाए हो, तीन चार पेज की आपने एक फ़ाइल बना दी हो। अब इस फाइल के कि भाई इन पेजेस पे कौन कौन से टॉपिक है या कौन कौन से आपने टाइटल लगाए। जैसे होता है ना कि आपकी कोई बुक हो और उस बुक के अंदर कितने सारे चैप्टर्स हैं, सभी चैप्टर्स का स्टार्टिंग के पेज पे एक इंडेक्स बना होता है, एक सारणी बनी होती है जिसमें सीरियल नंबर लिखा होता है, शीर्षक का नाम लिखा होता है और कौन से पेज पे है वो सब कुछ वहाँ पे लिखा होता है। तो वैसे ही ये जो आपकी एम एस वर्ड की ये डॉक्यूमेंट फाइल होती है, फाइल की जो है प्रत्येक पेज की जानकारी अगर आपको एक पेज पे लेके आनी है, उसके लिए आपको क्या, कौन सी कमांड यूज़ करनी पड़ेगी, उसके लिए आपको कमांड यूज़ करनी पड़ती है टेबल ऑफ कंटेंट्स। किसकी भाई? टेबल ऑफ कंटेंट्स, यानी कि आपने कंटेंट्स को एक सारणीबद्ध कर दिया है, ठीक है, जिसमें आप कंटेंट्स का टाइटल लिख सकते हैं, उसके पेजेस नंबर लिख सकते हैं, सब कुछ आप इसके अंतर्गत लिख सकते हो। टेबल ऑफ कंटेंट की, टेबल ऑफ कंटेंट वाली कमांड्स का यूज़ हम इस तरीके से कर सकते हैं।
चलिए फिर बात करते हैं कि इसके नेक्स्ट ग्रुप आता है फुट नोट्स। क्या आता है भाई? Foot notes. Foot notes क्या होते हैं कि अगर आपको कहीं पे भी डॉक्यूमेंट पेज में कुछ एक्स्ट्रा कोई लाइन लिखनी है, जैसे अक्सर आपने देखा होगा कि बुक्स जो मार्केट में अवेलेबल होती है, तो कई बुक्स जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप बुक्स की मैं बात करूँ तो ऑब्जेक्टिव टाइप बुक्स में आपको पता है कि ऊपर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होता है, उसके चार ऑप्शन होते हैं और उन चार ऑप्शन के नीचे एक बॉक्स बना होता है जिसमें जो सही आंसर है उसको उसके लिए कुछ रेफरेंस दिया हुआ होता है, संदर्भित किया होता है कि भाई इसके, इसका ये राइट आंसर होने का कारण क्या है, उसकी डिटेल दी हुई होती है। तो वो एक तरीके से फुटनोट्स ही है। क्या है भाई? फुटनोट्स ही है। तो ऐसे ही अगर आप अपने डॉक्यूमेंट पेज में कहीं पे कहीं पे भी आप डॉक्यूमेंट पेज में फुटनोट्स यूज़ करना चाहते हो, फुटनोट्स वाले ब्लॉक के अंदर हम इंसर्ट फुटनोट, इंसर्ट फुटनोट वाली कमांड का यूज़ करके एक डॉक्यूमेंट पेज में फुटनोट को इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक है, ये समझ में आ गया होगा आपको। चलिए तो यहाँ पर देखो कि भाई <clears throat> जो रेफरेंसेस टेप थी इसमें छः कमांड, छः ब्लॉक होते हैं, छः कमांड नहीं कहेंगे हम, यहाँ कहेंगे छः ब्लॉक होते हैं या छः ग्रुप होते हैं इसके। और उन ग्रुप्स के नाम बताएं तो ग्रुप सबसे पहले table of content, table of content index संबंधित कार्य हेतु किया जाता है। तो मैंने आपको बता दिया कि भाई जैसे हम लोगों की बुक्स के आगे भी जो पहला फ्रंट पेज होता है उसके बाद एक अंदर एक और पेज होता है जिसमें इंडेक्स दिया होता है, वैसे ही डॉक्यूमेंट फाइल में भी आप एक इंडेक्स क्रिएट कर सकते हो। फुटनोट्स की बात करें तो डॉक्यूमेंट पेज के बॉटम में, डॉक्यूमेंट पेज के बॉटम में control plus alt plus F, ये फुटनोट्स की क्या है, शॉर्टकट की है। इस शॉर्टकट की से जब आप प्रेस करते हो तो एक डॉक्यूमेंट पेज के सबसे लास्ट में फुटनोट्स का कॉलम आ जाता है और इस तरीके का ये बॉक्स आता है, तो इसमें आप अब जो है फुटनोट्स लिख सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट के पेज के बॉटम में रेफरेंस देने के लिए हम फुटनोट्स का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट इसके अंदर एक कमांड होती है एंड नोट। एंड नोट की बात करें तो डॉक्यूमेंट फाइल के सबसे लास्ट वाले पेज में, सपोज करो कि आपकी 10 पेज की, कितने पेज की भाई, 10 पेज की आपकी फाइल है, तो आप सबसे लास्ट वाले पेज पे, सबसे लास्ट वाले पेज पर अगर कुछ संदर्भित करना चाहते हो, जैसे अक्सर आपने देखा होगा मार्केट में जो <clears throat> chronology आती है, उस क्रोनोलॉजी का सबसे लास्ट वाला पेज देखना, वही वहाँ पर कितने ही सारे एडवर्टाइजमेंट दिए होते हैं अलग अलग बुक्स के, है ना। और ऐसे अगर मैं बात करूं कि अगर जैसे किसी इंस्टीट्यूट के नोट्स हैं तो नोट्स के सबसे लास्ट वाले पेज पे लिखा हुआ भी होता है ऑल द वेरी बेस्ट, मतलब बहुत सारी शुभकामनाएं या कुछ भी अदर एक्स्ट्रा जो न्यूज़ देनी होती है वो सबसे लास्ट वाले पेज पे लिखी होती है। एंड नोट का मतलब है डॉक्यूमेंट पेज के, डॉक्यूमेंट पेज के सबसे लास्ट वाले पेज पर रेफरेंसेस देने हेतु हम एंड नोट का यूज़ करते हैं। अब दोनों में अंतर क्या है भाई, फुट नोट्स और एंड नोट। फुट नोट्स आप जो है डॉक्यूमेंट पेज के प्रत्येक पेज पे दे सकते हो, लेकिन एंड नोट जो है वो डॉक्यूमेंट पेज के सबसे लास्ट वाले पेज पे ही दिया जाएगा। एंड नोट की शॉर्टकट की होती है control plus alt plus D. क्या होती है भाई, control plus alt plus D. फिर अब आगे देखो, आगे अगर हम बात करें तो नेक्स्ट इसके अंदर ब्लॉक होता है bibliography, insert caption, index and table of auditories. ठीक है, तो यहाँ पर अगर इसकी बात करूँ मैं ये किटेशन और बिब्लियोग्राफी की बात करें हम तो वैसे तो बेसिकली इस वाले ब्लॉक से कोई क्वेश्चंस आता नहीं है, ठीक है? तो इसको इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, हम इसे नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पे आ जाइए वापस इस वाले ब्लॉक पे इंडेक्स की बात करें तो भाई जैसे इंडेक्स आप टेबल ऑफ कंटेंट के माध्यम से भी एक इंडेक्स बना सकते हो डॉक्यूमेंट फाइल का, और अगर इस वाले इंडेक्स की बात करूँ तो इसका भी सेम वही काम है टेबल ऑफ कंटेंट जैसा कि भाई आप एक इंडेक्स क्रिएट कर सकते हो। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चलिए तो रेफरेंसेस टेप के लिए बस यही दो जो ब्लॉक थे ये इंपॉर्टेंट थे, ये मैंने आपको अच्छे से समझा दिए, इनके अलावा कोई प्रश्न बनता नहीं है, ये बाकी की सारी ये चीज़ें देखने की हमें आवश्यकता भी नहीं है। चलिए अब नेक्स्ट नेक्स्ट टेप की बात करें, नेक्स्ट टेप आती है मेलिंग टेप। कौन सी टेप भाई? मेलिंग टेप। मेलिंग टेप के नाम से समझ में आ गया कि अगर ईमेल से संबंधित ईमेल से संबंधित कोई भी कार्य करना है, मतलब एक डॉक्यूमेंट फाइल में ईमेल से संबंधित आप कोई भी कार्य करना चाहते हो, देखो ध्यान से समझना कि मेलिंग टेप से क्वेश्चंस पूछा गया है, ये पता करने के लिए आपको एक कीवर्ड निकालना है। कीवर्ड क्या है? जब ये आ जाए कि डॉक्यूमेंट पेज में ईमेल से संबंधित कोई काम हो, डॉक्यूमेंट पेज में ईमेल से संबंधित कार्य के लिए भाई कौन सी है? मेलिंग टेप है। अब क्या क्या होता है मेलिंग टैब्स के लिए? मेलिंग टैब्स में मैं अगर बात करूं तो सबसे पहले देखो इसमें आता है क्रिएट ग्रुप। क्या आता है भाई? Create group. अब क्रिएट ग्रुप है तो आप ध्यान से समझना, आप जब ईमेल के माध्यम से कोई इनविटेशन कार्ड मतलब भेजना चाहते हो, ईमेल के द्वारा जब आप किसी को इनविटेशन भेजते हो, तो पहले के टाइम में हम लोग इनविटेशन कैसे देते थे, मतलब हमें हमारा कोई भी मैसेज भेजना होता था तो हम लोग क्या करते थे, उस मैसेज को एक पेपर पे लिखते थे। भाई जो भी हमारा मैसेज होता था उसको हम एक पेपर पे लिखते थे, फिर उसको हम जो है एक लिफाफे में पैक करते थे, मतलब एक एनवलप में पैक करते थे, फिर उस लिफाफे पे हम एड्रेस लिखते थे, एड्रेस लिख के फिर हम उस लिफाफे को पोस्ट करके आते थे, फिर वो पोस्टमैन के द्वारा उस मैसेज को जो है उसके डेस्टिनेशन तक पहुंचाया जाता था, गंतव्य स्थान तक पहुंचाया जाता था। तो जब ये पुराने टाइम में ऐसा प्रोसेस होता था, हालांकि अब भी होती ही है, तो ये प्रोसेस जो होता है इस प्रोसेस में टाइम बहुत लगता है। टाइम लगने का मतलब है कि पहले आप उस चीज़ को पेपर पे लिखोगे, फिर लिफाफे में डालोगे, फिर एड्रेस लिखोगे। हालांकि वह का वैसा ही प्रोसेस हमें ऑनलाइन में भी करना है, लेकिन वो था ना कि भाई पोस्टमैन ले जाएगा उसको डेस्टिनेशन तक पहुँचाएगा, तो उसमें काफ़ी समय जाता है। बट जब से ऑनलाइन का प्रोसेस आया है, ऑनलाइन में ऑनलाइन में क्या होता है कि हमारा काम जो है वो थोड़ा जल्दी हो। अब समझना है कि आप जो है <clears throat> एक इनविटेशन कार्ड सबको भेजना चाहते हो। अब इनविटेशन कार्ड भेजने के लिए आपको इसमें डॉक्यूमेंट के वर्ड डॉक्यूमेंट से आपको कैसे इस मेलिंग टेप का यूज़ करना है। आप क्या करेंगे, सबसे पहले क्रिएट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और क्रिएट वाले ऑप्शन में जाएंगे तो आप जो जाएंगे एनवेलप वाली कमांड का यूज़ करेंगे। एनवेलप वाली कमांड का मतलब है कि आपका जो भी मैसेज है उसके लिए आपने एक लिफाफा तैयार कर लिया है। तो एनवेलप वाली कमांड से आप अपने मैसेज का क्या करोगे, एक लिफाफा रेडी करोगे और वो लिफाफा आप रेडी किससे करोगे भाई, एनवेलप वाली कमांड से, ठीक है। जैसे मान लो कि आपके घर पे इनॉग्रेशन का प्रोग्राम है और इनॉग्रेशन के प्रोग्राम का आपने भाई मैसेज पूरा लिख लिया है, जैसे हम कार्ड में छपवाते हैं वैसा पूरा मैसेज लिख लिया है। अब आप चाहते हो कि ईमेल आईडी पे जितने लोगों के एड्रेस हैं उन सबको ये एक साथ ही पहुंचाए, ये सुविधा है हमारे पास में। सुविधा क्या है कि ऑफलाइन में कोई भी संदेश आप भेजते हो तो मतलब प्रत्येक व्यक्ति के पास वो मैसेज अलग-अलग तरीके से पहुंचेगा और आपको बार बार मतलब है ना बहुत सारे लिफाफे बना के बहुत सारे लिफाफे पोस्ट करके फिर वो मैसेज भेजना पड़ेगा। जबकि यहाँ ऑनलाइन में क्या है, ऑनलाइन में आपके लिए ये सुविधा है कि मैसेज एक ही है, लिफाफा आपने एक ही बार बनाया, एड्रेस आपने एक ही बार डाला है, लेकिन भेजे जाने वालों की लिस्ट आपने एक बार तैयार कर ली और एक ही टाइम में वो मैसेज जो है जितने की आपने लिस्ट तैयार करी है सबके साथ एक समान रूप से पहुँच गया है। ये फ़ायदा है हमें ऑनलाइन का। तो सबसे पहले देखो कि इस मेलिंग टैब में हम लोग जो है ईमेल ईमेल के माध्यम से कोई संदेश जो है एक ही संदेश हम कई लोगों तक पहुंचाने का काम करेंगे। अब उस संदेश को पहुंचाने के लिए हम सबसे पहले क्रिएट वाले ब्लॉक का यूज़ करेंगे। इसमें हम क्या करेंगे भाई, एनवेलप रेडी कर लेंगे। हमारा एनवेलप रेडी कर लिया। उसके बाद में देखो इसमें कमांड आती है लेबल कमांड। अब ये लेबल कमांड क्या है, जैसे हम लिफाफे पे अपना एड्रेस और सामने वाले का एड्रेस, दोनों का एड्रेस लिखते हैं, मतलब लास्ट सामने वाले का एड्रेस लिखते हैं। इस लेबल में कि भाई प्रेषित कौन है, भेजने वाला कौन है और प्राप्त करने वाला कौन है ना, सेंडर और रिसीवर से संबंधित हम जो सारी जानकारी होती है वो हम इस लिफाफे पे लिखते हैं। उसको कहते हैं लेबल करना। उसको क्या कहते हैं भाई, लेबल करना। तो लेबल करने के लिए, लेबल करने के लिए हम लेबल्स कमांड का यूज़ करते हैं। क्लियर है? तो चलिए यहाँ पे आपका लिफाफा तैयार हो गया, आपने उस पर लेबलिंग भी कर दी है। चलिए अब इस लेबल में देखो क्या होता है, लेबल के अंदर हमें क्या क्या करना है। लेबल में एक तो आपको लिस्ट तैयार करनी है उन लोगों की जिनको आप ये मैसेज भेजना चाहते हो, उनकी लिस्ट रेडी कर लो। तो ये भी एक तरीके से क्या है भाई, लेबल करना ही है और ये भी आप लेबल कमांड के माध्यम से ही कर कर सकते हो। अब इस संदेश को आपको लोगों को भेजना है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए जाएंगे हम ये नेक्स्ट ब्लॉक में, और नेक्स्ट ब्लॉक है start mail merge. Next block कौन सा है भाई, नेक्स्ट ब्लॉक है स्टार्ट मेल मर्ज। अब स्टार्ट मेल मर्ज की मैं बात करूं तो स्टार्ट मेल मर्ज में सबसे पहली कमांड आती है start mail merge. Start mail merge दो तरीके से होगा। यहाँ पे इस टाइप का क्वेश्चन बनता है कि स्टार्ट मेल मर्ज कितने स्टेप में पूर्ण होता है। तो स्टार्ट मेल मर्ज जो है दो दो चरणों में पूर्ण होगा। का पहला का पहला स्टेप होगा, इसका पहला स्टेप होगा जिसे कहेंगे मास्टर सोर्स। क्या कहेंगे भाई, मास्टर सोर्स, ठीक है।
और इसका दूसरा स्टेप जो होगा तो उसको हम कहेंगे, <coughs> एक हो गया ये मास्टर सोर्स और दूसरा है जिसको हम कहेंगे स्टार्ट स्टार्ट मेल मर्ज, यानी स्टार्ट मेल मर्ज कह दो या हम इसको कहेंगे, एक सेकेंड, तो हम ये भी कह सकते हैं ऑब्जेक्ट कोड। क्या कहेंगे भाई? ऑब्जेक्ट सोर्स। ठीक है, एक होगा मास्टर सोर्स और एक होगा ऑब्जेक्ट सोर्स। इस मास्टर सोर्स में तो आपको क्या काम करना है, इसके अंतर्गत आपको पहले मैसेज रेडी करना है, जो मैसेज आप सभी लोगों तक भेजना चाहते हो, मैसेज को रेडी करना है। और उस मैसेज को रेडी करने के बाद में आपका दूसरा काम आता है कि यहाँ पे आपने मैसेज रेडी कर दिया, मास्टर सोर्स मैसेज रेडी कर दिया आपने। फिर ऑब्जेक्ट सोर्स में आपको क्या करना है, ऑब्जेक्ट सोर्स में आपको करना है कि लोगों की लिस्ट अलग निकालनी है। भाई ईमेल पे, आपके ईमेल पे हो सकता है बहुत से लोगों के एड्रेस की लिस्ट आपके पास हो, उस एड्रेस की लिस्ट में से आप कितने लोगों को ये मैसेज भेजना चाहते हो, सिर्फ उन्हीं को, उन्हीं की लिस्ट आपको अलग बनानी है। तो उस लिस्ट में से उन लोगों की लिस्ट को आपको अलग कर देना है और जो लिस्ट आप ये बनाओगे वो कहलाएगी ऑब्जेक्ट सोर्स। क्या कहलाएगी भाई? ऑब्जेक्ट सोर्स कहलाएगी। तो यहाँ पे मास्टर सोर्स में आपने मैसेज बना दिया, लिफाफा बना दिया, मैसेज को लिफाफे में पैक कर दिया। अब आपने जो है इधर ये लिस्ट भी रेडी कर ली है। अब आप क्या करोगे, इनको मर्ज करोगे, दोनों स्टेप को क्या करोगे, मर्ज करोगे एंड then आप क्या करोगे, ईमेल करोगे। Then आप क्या करोगे भाई, ईमेल करोगे। तो इसको कहते हैं स्टार्ट मेल मर्ज। क्या कहते हैं भाई? स्टार्ट मेल मर्ज। तो ये स्टार्ट मेल मर्ज दो स्टेप में होता है। इसमें आपको मास्टर सोर्स क्रिएट करना होता है और एक ऑब्जेक्ट सोर्स क्रिएट करना होता है। मास्टर सोर्स में मैसेज और एनवलप रेडी कर लीजिए, ऑब्जेक्ट सोर्स में उन लोगों की लिस्ट रेडी कर लीजिए जिनको आप ये संदेश एक साथ एक ही समान रूप से भेजना चाहते हैं। चलिए, तो स्टार्ट मेल मर्ज में स्टार्ट मेल मर्ज वाले रूप से हम स्टार्ट मेल मर्ज कमांड का यूज़ करके जो है मैसेज को सेंड कर सकते हैं। <coughs> अब देखो इसके अंदर अगर हम बात करें तो इसमें एक कमांड आती है सेलेक्ट रिसेप्शनिस्ट। तो भाई आप जिस भेजना चाहते हो कि सबकी लिस्ट एक साथ खुल जाएगी, है ना। जितने भी आपके ईमेल एड्रेस पे जितने लोगों की लिस्ट आपके पास होंगे, जितने के एड्रेस आपके पास होंगे, उनकी लिस्ट खुल जाएगी। उस लिस्ट में से आप जो है किन्हीं लोगों को और को ऐड करना चाहते हो या किसी को हटाना चाहते हो ना, या सेलेक्ट करना चाहते हो तो आप वो भी कर सकते हो, ठीक है। फिर एडिट रिसेप्शन लिस्ट में जो मैंने आपको कहा था कि ये जो सेकंड स्टेप होता है ऑब्जेक्ट सोर्स, यहाँ आपको एक लिस्ट बनानी पड़ती है, तो वो एडिट रिसेप्शनिस्ट लिस्ट द्वारा भी की जा सकती है। क्लियर है यहाँ पे? चलिए अब आगे बढ़े और <coughs> आगे देखो, आगे अगर हम बात करें तो इस ब्लॉक में नेक्स्ट ब्लॉक आता है मेलिंग टैब में राइट एंड इंसर्ट फील्ड्स। अब इसमें क्या होता है कि हाईलाइट मर्ज फील्ड, भाई जो आपने मर्ज किया उसको आप हाईलाइट कर सकते हो। एड्रेस बुक, आप एक एड्रेस ब्लॉक जो है एड्रेस ब्लॉक को हाईलाइट कर सकते हैं। ग्रीटिंग लाइन, अगर आपने मान लो ग्रीटिंग कार्ड भेजा है दिवाली का, मतलब दिवाली के लिए शुभ संदेश भेजा है, तो उसके लिए आप ग्रीटिंग कार्ड फॉर्मेट यूज़ कर सकते हो। तो इन कमांड्स का भी आप जो है इस मेलिंग टैब से यूज़ कर सकते हैं।
क्लियर हो गई ये बात? चलिए तो I hope कि मेलिंग टेप आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलो अब नेक्स्ट बढ़ते हैं और नेक्स्ट आती है रिव्यू टेप। नेक्स्ट क्या है भाई? रिव्यू टेप। रिव्यू टेप का यूज़ किया जाता है कि आपने जो डॉक्यूमेंट फाइल बनाई है उसका प्री रिव्यू आप देखना चाहते हो कि जब ये फाइल प्रिंट होके बाहर आएगी तो ये किस तरीके की दिखाई देगी। या एक तरीके से मैं बात करूँ, रिव्यू का मतलब होता है कि प्रूफ चेक करना चाहते हो आप, है ना, कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं रह गई है फाइल में, कोई एरर तो नहीं रह गया है। अगर कोई मिस्टेक या एरर हो तो उसको क्या कर लिया जाए, करेक्ट कर लिया जाए। उसके लिए हम लोग जो है वर्ड की रिव्यू टेप का यूज़ करते हैं। अब रिव्यू टेप में मैं बात करूं तो रिव्यू टेप में सबसे पहले आता है प्रूफिंग वाला ब्लॉक। रिव्यू टेप में ये प्रूफिंग वाले ब्लॉक पे हम बात करते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चंस भी कैसे पूछे जाएंगे वो भी एक बार मैं बता देती हूँ आपको। देखिए ये जो रिव्यू टैब है इसमें प्रूफिंग वाले ब्लॉक में एक कमांड होती है स्पेलिंग एंड ग्रामर। क्या होती है भाई? Spelling and grammar. तो एक डॉक्यूमेंट पेज में भाई आपकी जो वर्ड की फाइल है वो डॉक्यूमेंट फाइल कहलाएगी और इसका प्रत्येक पेज डॉक्यूमेंट पेज कहलाएगा। तो इस डॉक्यूमेंट फाइल में आपने जो भी कंटेंट लिखा है तो आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करके आप स्पेलिंग एंड ग्रामर वाली कमांड पे क्लिक कीजिए। तो जैसे ही आप स्पेलिंग एंड ग्रामर वाली कमांड पे क्लिक करते हो तो यहाँ इस कंटेंट में जहाँ जहाँ स्पेलिंग की मिस्टेक होगी उसके नीचे तो रेड लाइन आ जाएगी, उस शब्द के नीचे रेड लाइन आ जाएगी, और जहाँ जहाँ ग्रामेटिकल मिस्टेक होगी उसके नीचे ग्रीन लाइन आ जाएगी। क्या आ जाएगी भाई? ग्रीन लाइन आ जाएगी। तो जो शब्द अगर मान लो कि वर्तनी अशुद्धि है उस शब्द के अंदर, स्पेलिंग मिस्टेक है, तो रेड लाइन से शो होगा। और अगर मान लो कि व्याकरण संबंधी अशुद्धियाँ है, है ना, ग्रामेटिकल अशुद्धि है, तो फिर वहाँ पर क्या आ जाएगी भाई, वहाँ पर ग्रीन लाइन आ जाएगी। तो आपको जैसे ही ये रेड लाइन और ग्रीन लाइन किसी शब्द के नीचे दिखे तो इसका मतलब यहाँ मिस्टेक है। अब उसको आप क्या कर सकते हो, करेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर किसी भी स्पेलिंग या ग्रामेटिकल मिस्टेक को खोज कर और उसे सही करने के लिए हम जिस कमांड का यूज़ करते हैं वो है स्पेलिंग एंड ग्रामर कमांड। ठीक है, अब इसकी एक शॉर्टकट की भी है F7। क्या है भाई शॉर्टकट की? F7। तो क्वेश्चन बनता है कि वर्ड के डॉक्यूमेंट पेज में किसी भी स्पेलिंग एंड ग्रामर की को थ्रू, किसी भी स्पेलिंग या ग्रामर त्रुटि को पहचाने हेतु निम्न में से किस शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है? तो F7 shortcut की का यूज़ किया जाता है। क्लियर हो गई ये बात? चलिए अब देखो, इसी प्रूफिंग वाले ब्लॉक में एक और कमांड होती है थीसरस कमांड। कौन सी कमांड भाई? थीसरस कमांड। ये जो थीसरस कमांड होती है, ये थीसरस कमांड क्या यूज होती है भाई? थीसरस कमांड का मतलब है कि जो भी कोई शब्द होगा उस शब्द से संबंधित आप उसके समान अर्थ अर्थ वाले शब्द ढूंढना चाहते हो, लाइक जैसे कि आप पर्यायवाची शब्द ढूंढना चाहते हो, तो थीसरस कमांड के माध्यम से आप जो है एक डॉक्यूमेंट पेज में किसी भी शब्द के पर्यायवाची या उसके समान अर्थ वाले शब्द को खोज सकते हो।
यहाँ पे नेक्स्ट कमांड होती है रिसर्च कमांड। रिसर्च कमांड का मतलब है कि किसी भी मतलब डॉक्यूमेंट पेज में किसी भी शब्द से संबंधित आप इंटरनेट पर उसकी कुछ और सूचना खोजना चाहते हो तो रिसर्च कमांड के माध्यम से आप उस खोज को खोज सकते हैं। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर प्रूफिंग वाले ब्लॉक में ये तीनों कमांड ही इंपॉर्टेंट है भाई, spelling and grammar, thesaurus and research command. चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट रिव्यू टेब में ब्लॉक आता है लैंग्वेज ब्लॉक। लैंग्वेज ब्लॉक में आपको ऑप्शन मिलेगा कि आपका कंटेंट जिस लैंग्वेज में है उसको आप अदर लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हो। अगर आपने हिंदी में कंटेंट को टाइप किया है तो आप उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हो, अदर किसी भी लैंग्वेज में आप उसको ट्रांसलेट कर सकते हो। तो लैंग्वेजेस वाले ब्लॉक में आपको लैंग्वेज ट्रांसलेट वाली कमांड का ऑप्शन मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट ब्लॉक आता है कमेंट्स ब्लॉक। कमेंट ब्लॉक में आप क्या कर सकते हो, आपके डॉक्यूमेंट पेज में अगर आपको कहीं कोई कमेंट लिखना है तो न्यू कमेंट वाली कमांड से, न्यू कमेंट वाली कमांड का यूज़ करके आप एक डॉक्यूमेंट पेज में कमेंट को ऐड कर सकते हो। अगर पहले से कोई कमेंट ऐड कर रखे हैं तो आप प्रीवियस, प्रीवियस कमेंट्स की, प्रीवियस कमेंट्स की कमांड का यूज़ करके पहले वाले कमांड देख सकते हो। नेक्स्ट कमेंट की, नेक्स्ट कमेंट की आप कमांड का यूज़ करके अगला कमेंट देख सकते हो, डिलीट कमेंट कर सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके से कमेंट से संबंधित अगर कोई भी काम आपको डॉक्यूमेंट पेज में करना है तो कमेंट वाले ब्लॉक्स की कमांड का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट देखिएगा कंपेयर की बात आती है, कंपेयर वाला ब्लॉक। कंपेयर वाले ब्लॉक से आप क्या कर सकते हो, दो डॉक्यूमेंट फाइल को आपस में कंपेयर करके देख सकते हो। ठीक है, डॉक्यूमेंट पेजेस को भी कंपेयर करके देख सकते हो। फिर नेक्स्ट ब्लॉक आता है प्रोटेक्ट ब्लॉक। यहाँ प्रोटेक्ट ब्लॉक से आप डॉक्यूमेंट फाइल को सुरक्षित कर सकते हो। फाइल, डॉक्यूमेंट फाइल में पासवर्ड डालकर उसको सुरक्षित रखा जा सकता है, डॉक्यूमेंट फाइल को प्रोटेक्ट किया जा सकता है। तो प्रोटेक्ट वाले ब्लॉक से हम डॉक्यूमेंट फाइल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। क्लियर है। फिर देखो कि नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पर रिव्यू टैब से संबंधित जो ये चार पांच ब्लॉक थे ये इंपॉर्टेंट थे, ये मैंने आपको बता दी। प्रोटेक्ट ब्लॉक से डॉक्यूमेंट फाइल को प्रोटेक्ट किया जा सकता है, कंपेयर फाइल से, कंपेयर कमांड से हम जो है दो डॉक्यूमेंट फाइल में कंपैरिजन कर सकते हैं, कमेंट कमांड से, कमेंट वाले ब्लॉक से कमेंट हम डॉक्यूमेंट पेज में कमेंट्स ऐड कर सकते हैं, लैंग्वेजेस से हम डॉक्यूमेंट पेज के कंटेंट को अदर लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं, स्पेलिंग एंड ग्रामेटिकल त्रुटि को ढूंढ सकते हैं, तीसरा से उसके पर्यायवाची शब्द ढूंढ सकते हैं। इस तरीके से जो है ये रिव्यू कमांड टैब जो है ये भी कंप्लीट होती है। रिव्यू टैब में जो मैंने बताया कि एक ही क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एफ सेवन वाला है ना, स्पेलिंग एंड ग्रामेटिकल त्रुटि को ढूंढने के लिए एफ सेवन शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है।
स्पेलिंग टेप, इसमें पाँच ग्रुप होते हैं। क्रिएट, इसमें दो कमांड होती है, एनवेलप एंड लेबल्स, ये पढ़ चुके हैं। मेल मर्ज, एक ही मेल को एक से अधिक ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। जब एक ही मेल को आप एक से अधिक लोगों के पास भेजना चाहते हो तो मेल मर्ज वाले ऑप्शन का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, तो मेन था वही बताया इसमें, ठीक है। नेक्स्ट देखो रिव्यू टेब, इस टेब में निम्न कमांड होती है। सबसे पहले प्रूफिंग कमांड, इस ग्रुप में डॉक्यूमेंट टेक्स्ट में हुई स्पेलिंग संबंधी त्रुटियों, शब्दों के एंटोनियम्स एंड सिनोनियम्स आदि को ज्ञात कर सकते हैं। Spelling and grammar F seven या शॉर्टकट की लिखिए। एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में लिखे गए टेक्स्ट में स्पेलिंग और ग्रामर की त्रुटि ज्ञात करने एवं उन्हें सुधारने हेतु इस ऑप्शन का उपयोग किया जाता है, स्पेलिंग एंड ग्रामर का। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो रिसर्च कमांड, शब्दकोश को देखने के लिए एनसाइक्लोपीडिया, मतलब आप इंटरनेट से एनसाइक्लोपीडिया से भी किसी शब्द का भी आप शब्द ढूंढ सकते हो, इसका उपयोग किया जाता है। और thesaurus command shift plus F seven, इसकी शॉर्टकट की कमांड होती है, शॉर्टकट की होती है shift plus F C F seven, shift plus F seven. इसे एम एस वर्ड की शब्दावली भी कहा जाता है। तो एम एस वर्ड की शब्दावली किसको कहेंगे भाई? थिसरस कमांड को कहेंगे। का उपयोग समान अर्थी शब्दों को दर्शाने के लिए किया जाता है। फिर ट्रांसलेट, ट्रांसलेट यानी आप लैंग्वेज कम जो कंटेंट है उसमें लैंग्वेज ट्रांसलेट कर सकते हो। वर्ड काउंट, आप डॉक्यूमेंट में वर्ड काउंट वाली कमांड के माध्यम से डॉक्यूमेंट पेज में आपने कितने वर्ड लिखे हैं उसकी काउंटिंग निकाल सकते हो। कमेंट्स, कमेंट्स इंसर्ट करने के लिए हुक के बाद ट्रैकिंग, एक डॉक्यूमेंट पेज में, अच्छा ट्रैकिंग जो ब्लॉक था उसकी शॉर्टकट की होती है control plus shift plus E, ये मैंने वहाँ आपको नहीं समझाया क्योंकि इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं है, लेकिन यहाँ लिखा है तो फिर जान लीजिए। Tracking control plus shift plus E shortcut की होती है। एक डॉक्यूमेंट के किए गए, एक डॉक्यूमेंट में किए गए चेंज को हाईलाइट करता है ये ट्रैकिंग। कंपेयर की बात करें तो एम एस वर्ड को अलग अलग वर्जन इसे डॉक्यूमेंट को कंपेयर करने के लिए इस कमांड का उपयोग किया जाता है। प्रोटेक्ट, एम एस वर्ड में फाइल को सुरक्षित रखने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, अब आती है सबसे लास्ट टेब, है ना, एम एस वर्ड की सबसे लास्ट टेब है व्यू टेब। कौन सी टेब है भाई? View tab. View tab, इसके अंदर पाँच ग्रुप होते हैं। डॉक्यूमेंट व्यूज, ठीक है, document views, show and hide views, zoom, ठीक है, चलिए, और एक विंडो स्प्लिट, ठीक है। तो देखो कि यहाँ पर सबसे पहला ब्लॉक आता है व्यू वाली जो टेब है, इसमें सबसे पहले वाला ब्लॉक आता है डॉक्यूमेंट व्यू। और डॉक्यूमेंट व्यू की अगर मैं बात करूँ तो एम एस वर्ड के अंदर, ये याद रखना आप क्वेश्चन, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि आपसे पूछा जाए कि एम एस वर्ड में कितने व्यू होते हैं, एम एस वर्ड में, एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट व्यू कितने होते हैं, M S Word documents view.
M S Word documents view कितने प्रकार के होते हैं? यहाँ पर आपको आंसर देना है पांच प्रकार। कितने प्रकार के भाई? पांच प्रकार। पांच प्रकार कौन कौन से हैं? सबसे पहला प्रकार आता है प्रिंट लेआउट। क्या आता है भाई? Print layout. एक डॉक्यूमेंट फाइल की जब आप प्रिंट निकलाओगे तो प्रिंट आने पर ये किस तरीके की दिखाई देगी उसका व्यू हम पहले से ही हमारे कंप्यूटर में देख लें। तो ऐसे व्यू में देखने के लिए डॉक्यूमेंट फाइल को ऐसे व्यू में देखने के लिए हम प्रिंट लेआउट व्यू का यूज़ करते हैं। तो जब आप डॉक्यूमेंट को फाइल को प्रिंट लेआउट व्यू में देखते हो वो वैसी ही दिखती है जैसे कि वो प्रिंट होके आएगी। ठीक है, चलिए तो प्रिंट लेआउट व्यू हो गया। दूसरा व्यू अगर मैं बात करूँ फुल स्क्रीन रीडिंग व्यू, कौन सा होता है भाई? Full screen reading view. ये जो फुल स्क्रीन रीडिंग व्यू होता है इसमें आप एक डॉक्यूमेंट फाइल के सारे कंटेंट को विंडो पर फुल स्क्रीन करके रीड कर सकते हो, फुल स्क्रीन करके उसका व्यू देख सकते हो, कहेंगे फुल स्क्रीन रीडिंग व्यू। तीसरा अगर मैं बात करूं तो तीसरा इसके अंदर होता है वेब लेआउट। वेब लेआउट, अगर आप डॉक्यूमेंट पेज को वेब पेज के रूप में देखना चाहते हो, भाई एक वेबसाइट पर वेब पेज पर किस तरीके से सूचनाएं लिखी होती है, तो वैसे ही अगर आप अपने डॉक्यूमेंट पेज को एक वेब पेज पे, डॉक्यूमेंट पेज पे जो भी आपने कंटेंट लिखा है उसको आप ऐसा देखना चाहते हो कि जैसे कि एक वेब पेज पे सूचनाएं लिखी होती है, वैसे रूप में अगर आप देखना चाहते हो तो वेब लेआउट व्यू का यूज़ करेंगे। समझ में आई बात? चलिए नेक्स्ट बात करें आउटलाइन व्यू। आउटलाइन व्यू में क्या होता है, आप आउटलाइन व्यू के अंदर अगर मैं बात करूं, एक डॉक्यूमेंट पेज में सिर्फ और सिर्फ टाइटल प्रदर्शित होगा, सिर्फ और सिर्फ टाइटल प्रदर्शित होगा और सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट प्रदर्शित होंगे, है ना। लेकिन कोई भी इमेज या कोई भी ऑब्जेक्ट आपने इसके अंदर इंसर्ट कर रखा है तो वो इमेज या ऑब्जेक्ट जो है वो इस आउटलाइन व्यू में नहीं दिखाई देगी। इमेज या जो भी इमेजेस है, जो भी ग्राफिक्स हैं, जो भी ऑब्जेक्ट हैं, वो अगर आपने डॉक्यूमेंट पेज में कहीं पे भी लगाए हैं तो वो आपको आउटलाइन व्यू में नहीं दिखाई देंगे। यहाँ पर सिर्फ शीर्षक दिखाई देगा और सामान्य रूप से दिखाई देगा। सामान्य रूप का मतलब कि आपने कोई फॉर्मेटिंग भी कर रखी है, भाई आपने फ़ॉन्ट का कलर भी डाला है, फ़ॉन्ट का साइज भी चेंज किया है, फ़ॉन्ट पे इफेक्ट भी डाले हैं, स्टाइल भी डाले हैं, तो वो सब कुछ यहाँ पे दिखाई नहीं देगा आउटलाइन व्यू में। आउटलाइन व्यू यानी सामान्य रूप से आपका जो है वो डॉक्यूमेंट व्यू दिखाई देगा। चलिए अब बात करते हैं ड्राफ्ट व्यू। ड्राफ्ट व्यू के अंदर क्या होगा, देखो आउटलाइन व्यू और ड्राफ्ट व्यू को अच्छे से समझ लीजिए। आउटलाइन व्यू में सिर्फ टेक्स्ट दिखाई देंगे, इमेजेस या ऑब्जेक्ट दिखाई नहीं देंगे, जबकि ड्राफ्ट व्यू के अंदर आपको सिर्फ ऑब्जेक्ट और इमेजेस दिखाई देंगे, टेक्स्ट दिखाई नहीं देंगे। क्लियर हो गई ये बात? चलिए तो यहाँ पे टोटल पांच प्रकार के व्यू होते हैं, print layout, full screen reading, web layout, outline view और ड्राफ्ट व्यू।
तो चले आगे, अब ये व्यू वाला ऑप्शन हमें यहाँ व्यू टैब में तो मिलता ही है, इसके अलावा स्टेटस बार पे भी, स्टेटस बार पे भी व्यू वाला ऑप्शन हमें मिलता है। ये हम लोग जब पढ़ चुके हैं एम एस वर्ड की, जब हमने पहले विंडो के बारे में जानकारी ली थी, हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। चलो देखो, तो व्यू टैब, इसमें पांच ग्रुप होते हैं। इसमें सबसे पहले आता है डॉक्यूमेंट्स व्यू। पांच प्रकार के डॉक्यूमेंट्स व्यू होते हैं। प्रिंट लेआउट, डॉक्यूमेंट की प्रिंट कैसी आएगी वह प्रदर्शित किया जाता है। Full screen view, Word document की प्रूफ रीडिंग के लिए टेक्स्ट को कंप्यूटर की स्क्रीन पर देखने के लिए प्रयुक्त कमांड फुल स्क्रीन व्यू है। वेब लेआउट, इस कमांड का प्रयोग डॉक्यूमेंट को वेब फॉर्मेट में देखने हेतु किया जाता है। और आउटलाइन और ड्राफ्ट का मैंने आपको बता ही दिया है। नेक्स्ट आता है show and hide. Show and hide, अगर आप अपने डॉक्यूमेंट पेज में रूलर बार को शो करना चाहते हो तो रूलर बार पे आप क्लिक कर दीजिए, यानी इसको शो कर दीजिए तो ये शो हो जाएगी। और इसको आप हाइड करना चाहते हो तो इसको इनएक्टिव कर दीजिए तो ये हाइड हो जाएगी। तो रूलर बार को शो या हाइड करने हेतु, ग्रिड लाइंस को शो या हाइड करने हेतु, मैसेज बार को शो करने या हाइड करने हेतु, है ना, तो इसके लिए हम शो एंड हाइड वाले ब्लॉक में जाएंगे और शो एंड हाइड वाली कमांड से रूलर बार, ग्रिड लाइंस इनको एंड हाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट ब्लॉक आता है जूम ब्लॉक। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, जूम ब्लॉक, है ना। डॉक्यूमेंट पेज के साइज को रिसाइज करने हेतु, डॉक्यूमेंट पेज के साइज को रिसाइज करने हेतु हम जूम कमांड या जूम कमांड का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब देखो इस जूम कमांड से रिलेटेड क्या क्वेश्चन आएंगे। जूम कमांड से रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि एम एस वर्ड में, एम एस वर्ड में मिनिमम जूम साइज कितना होता है। तो मिनिमम जूम साइज होता है ten percent. Minimum zoom size कितना होता है भाई, टेन परसेंट होता है। मैक्सिमम जूम साइज कितना होता है, तो मैक्सिमम जूम साइज होता है पाँच सौ परसेंट। कितना होता है भाई, पाँच सौ परसेंट। ये याद रखना है कि एक M S Word document page में मिनिमम जूम साइज टेन परसेंट हो सकता है, मैक्सिमम जूम साइज पाँच सौ परसेंट हो सकता है। और by default, by default zoom size की अगर हम बात करें तो बाय डिफ़ॉल्ट जूम साइज होता है सौ परसेंट। कितना होता है भाई, सौ परसेंट होता है। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। अगर आप डॉक्यूमेंट पेज को वन पेज में देखना चाहते हैं तो जूम साइज वन पेज रख सकते हैं। टू पेजेस में कन्वर्ट करके देखना चाहते हैं तो जूम साइज टू पेजेस रख सकते हैं। इस तरीके से आप इसका उपयोग कर सकते हो। नेक्स्ट ब्लॉक की बात करूं तो नेक्स्ट ब्लॉक आता है इसके अंदर विंडो ब्लॉक। कौन सा ब्लॉक आता है, विंडो ब्लॉक, ठीक है। पहले यहाँ पे ये देख लो कि शो एंड हाइड ग्रुप में रूलर, रूलर बार, इस कमांड की सहायता से हॉरिजॉन्टल व वर्टिकल रूलर बार को ऑन तथा ऑफ किया जा सकता है। अगर आप रूलर बार को शो करते हो तो डॉक्यूमेंट फाइल बनाते समय इस वर्ड की डॉक्यूमेंट, इस वर्ड की विंडो में आपको हॉरिजॉन्टल रूलर बार भी दिखाई देगी और वर्टिकल रूलर बार भी दिखाई देगी। और अगर आप रूलर बार को हाइड कर देते हो तो डॉक्यूमेंट फाइल बनाते समय वर्ड की विंडो में ये रूलर बार आपको शो नहीं होगी। ग्रिड लाइंस, डॉक्यूमेंट में ग्रिड लाइन को प्रदर्शित करने के लिए आप इसको भी शो एंड हाइड का कर सकते हो। नेविगेशन पेन, बड़े डॉक्यूमेंट को मैनेज करने तथा वर्ड डॉक्यूमेंट में पेजेस, हेडिंग्स, टेक्स्ट, कमांड या अन्य किसी चीज़ को सर्च करने हेतु किया जाता है नेविगेशन पेन का यूज, है ना।
तीसरा ब्लॉक यहाँ पे था, तीसरा ब्लॉक यहाँ पे था भाई जूम ब्लॉक, जो हम अभी अभी पढ़े हैं। डॉक्यूमेंट को छोटा या बड़ा करके देख सकते हैं। वर्ड में डॉक्यूमेंट की स्टैंडर्ड जूम साइज यानी कि बाय डिफ़ॉल्ट जूम साइज, ये स्टैंडर्ड जूम साइज ही क्या होती है भाई, by default, by default zoom size, by default zoom size होती है हंड्रेड परसेंट तथा कम से कम मतलब मिनिमम टेन परसेंट रखी जा सकती है और मैक्सिमम पाँच सौ परसेंट होती है। इस ग्रुप में जूम सौ percent, one page, two pages ये कमांड हमें मिलती है। नेक्स्ट देखिए विंडो, नेक्स्ट ब्लॉक आता है व्यू टेब का विंडो ब्लॉक। विंडो वाले ब्लॉक में पहली कमांड आती है न्यू विंडो। विंडो वाला ब्लॉक जो है, विंडो वाले ब्लॉक में हमें पहली कमांड मिलेगी न्यू विंडो। न्यू विंडो का मतलब कि एक विंडो तो एम एस वर्ड की ऑलरेडी ओपन है और उसमें आप अपनी एक डॉक्यूमेंट फाइल बना रहे। अब ऐसी ही एक वर्ड की विंडो और नहीं ओपन करना चाहते हो तो इसके लिए न्यू विंडो कमांड का यूज़ करेंगे। इसकी सहायता से बनी हुई फाइल की एक और विंडो खोली जा सकती है। अब देखो आपने एक विंडो पहले ओपन थी, दूसरी विंडो और ओपन कर ली। अब आप क्या करोगे, आप इसको मैनेज भी करना चाहोगे कि किस तरीके से ये आपकी जो है स्क्रीन पे दिखाई दे। अगर आप मान लो कि तीन विंडो ओपन कर ली तो ये तीनों विंडो किस तरीके से दिखाई दे, इसको अरेंज किया जा सकता है। आप इस तरीके से भी इन विंडो को अरेंज कर सकते हो, ठीक है, या आप इस तरीके से भी इन विंडो को अरेंज करके रख सकते हो, ठीक है। किस तरीके से आप करते हो, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, तो अरेंज ऑल वाली कमांड यहाँ मैं पहले वही लिख देती हूँ। अरेंज ऑल वाली कमांड के माध्यम से आप खुली सारी विंडो को क्या कर सकते हो, अरेंज कर सकते हो। फिर देखो नेक्स्ट कमांड आती है स्प्लिट कमांड। स्प्लिट कमांड का मतलब है कि इस विंडो में वर्ड की जो विंडो ओपन है, एट परसेंट आपका कर्सर इस विंडो में जिस जगह है, अगर वहीं पे जाके आपने स्प्लिट कमांड पे क्लिक कर दिया तो जिस जगह पे कर्सर है विंडो वहीं से दो भागों में बढ़ जाएगी, यानी इसको कहते हैं स्प्लिट कमांड, या स्प्लिट कमांड कहते हैं, ठीक है। इस कमांड की सहायता से करंट फाइल को दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। फिर बात करते हैं कि जब आपने एक से अधिक विंडो ओपन कर रखी है तो एक विंडो से दूसरी विंडो पे आपको जाना है। तो एक विंडो से दूसरी विंडो पे जाने के लिए switch window, switch window command का यूज़ किया जाता है। खुली हुई विंडो में एक विंडो से दूसरी विंडो पे जाने के लिए स्विच विंडो वाली कमांड का यूज़ किया जाता है। बस ये चार कमांड याद रखनी है विंडो वाले ब्लॉक में, new window, split window, switch window और अरेंज ऑल। चलिए अब व्यू टैब का, व्यू टैब का सबसे लास्ट वाला ब्लॉक आता है मैक्रो। मैक्रो की इसकी मैक्रोस का ब्लॉक की बात करूं तो इसमें एक या एक से अधिक कमांड्स को स्टोर किया जा सकता है। इसमें एक या एक से अधिक कमांड को स्टोर किया जा सकता है। इसमें कमांड, टेक्स्ट तथा ग्राफिक्स को स्टोर कर सकते हैं। अब कौन से कमांड्स, कौन सी कमांड्स आप स्टोर करना चाहेंगे? भाई डॉक्यूमेंट की डॉक्यूमेंट फाइल को बनाते समय, वर्ड की डॉक्यूमेंट फाइल को बनाते समय ऐसी कमांड जो कि बार-बार उपयोग में आ रही है, उन कमांड्स को हम जो है मैक्रोज में स्टोर कर सकते हैं। हम ऑडियो वीडियो दोनों रूप से जो है यहाँ पर कमांड को स्टोर करके रख सकते हैं। कई, कई कमांड्स ऐसी होती हैं जिनकी शॉर्टकट की कंप्यूटर में नहीं है, तो उनकी शॉर्टकट की हम बनाकर भी उसको मैक्रो में क्या कर सकते हैं, मैक्रो में रख सकते हैं। मैक्रो एक तरीके से बॉक्स है जहाँ पर आप क्या कर सकते हो, अपनी उपयोगी चीज़ों को रख सकते हो। तो भाई वर्ड की फाइल बनाते समय जो कमांड सबसे ज़्यादा उपयोग में आ रही है, अब उन कमांड को बार बार यूज़ करने के लिए हमें बार बार अलग अलग टैब्स को नहीं खोलना पड़े, उन कमांड्स को हम क्या कर सकते हैं, इस मैक्रो वाले ब्लॉक में रख सकते हैं, ताकि हमें जब भी याद आएगा हमने मैक्रो वाला ब्लॉक्स खोला और उसमें हमारी मनचाही कमांड को बाहर निकाल लिया। ऐसे ही शॉर्टकट कीज़ को भी आप यहाँ रख सकते हो, कुछ इमेजेस पिक्चर्स को आप यहाँ रख सकते हो, ग्राफिक्स को रख सकते हो, ऑडियो वीडियो क्लिप्स को आप यहाँ रख सकते हो, ठीक है। तो ये मैक्रो कमांड एक तरीके से बॉक्स है जहाँ हम बार बार यूज़ की जाने वाली चीज़ों को रख सकते हैं। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ पर जो है हमारा फाइनली एम एस वर्ड वाला टॉपिक आज कंप्लीट हो गया है। इसकी सारी टैब्स हमने पढ़ ली, सारी टैब्स में जो भी इंपॉर्टेंट ब्लॉक्स है वो सब कुछ हमने अच्छे से पढ़े और साथ ही साथ में जो इंपॉर्टेंट कमांड्स थी वो सारी हमने सब कुछ अच्छे से पढ़ ली है। तो यहाँ पर हमारा जो है एम एस वर्ड वाला टॉपिक फाइनली कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद जो है हम या तो M S Excel application software के बारे में पढ़ेंगे या फिर हम M S PowerPoint application software के बारे में पढ़ेंगे। एम एस ऑफिस का हमने एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यानी कि M S Word, Microsoft Word हमने बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। बस ऐसे ही पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, बने रहिए वेदांत क्लासेस के साथ में। मिलते हैं हम हमारी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू.